AFTER AFTER मतलब पश्चात या के बाद में। इस्तेमाल करके देखते हैं। I take some rest after running मैं दौड़ने के बाद थोड़ा आराम करता हूँ। मैं थोड़ा आराम करता हूँ किसके बाद? दौड़ने के बाद। I take some rest after running ठीक है? अगला सेंटेंस लेते हैं। He is after me to sell his guitar वह अपना गिटार बेचने के लिए मेरे पीछे पड़ा हुआ है। कई बार ऐसा होता है ना कि कोई जान पहचान वाला मिल गया, उसके पास कोई सामान है जो वो बेचना चाहता है। आपने ऐसे ही कभी कह दिया था कि हाँ आपको चाहिए था वो सामान, मान लीजिए उसे अपना बेड बेचना हो और आपने कभी कहा था कि हाँ यार मैं देख रहा हूँ कि कोई एक सेकेंड हैंड बेड मिल जाए। अब उसके पास वो बेड है तो वो आपके पीछे पड़ गया। He is after you to sell his bed यहाँ पे इस सेंटेंस में क्या कह रहे हैं हम? कि he is after me to sell his guitar वह अपना गिटार बेचने के लिए मेरे पीछे पड़ा हुआ है। ही is after me मतलब वह मेरे पीछे पड़ा हुआ है। किस लिए? अपना गिटार बेचने के लिए। टू सेल हिज गिटार ठीक है? दोनों सेंटेंस में अलग अलग भाव अलग अलग अर्थ।